हाँ, तो अ, अ, पिछले अ, पीछे हमने ये देखा था पिछले क्लास में कि अ, हम resultant vector कैसे निकालते हैं। अगर हमें vector दिया हो तो उससे हम resultant vector कैसे निकालते हैं, triangle law of vector addition, parallelogram of vector addition, ठीक है ना। तो ये सारे लॉ हमने parallelogram law of vector addition, ये सारी चीज हमने पढ़ ली है पीछे, ठीक है ना। अब हम ना एनालिटिकल मेथड देखेंगे। एनालिटिकल कहने का मतलब ये होता है कि मान लो हमें vector का magnitude दे रखा हो, दो vector हैं, उनका magnitude दे रखा है, ठीक है ना, उनका magnitude दे रखा है और उनके बीच का एंगल दे रखा है। तो पहले तो हम आपको बताते हैं कि दो vector के बीच का एंगल फाइंड कैसे करते हैं। मान लो I have a two vector, suppose this is the vector A vector and this is the vector B vector. Suppose ये दो vector है, ठीक है ना। तो आपको पूछेगा कि ए और बी में एंगल बताओ, तो कुछ नहीं, vector को पैरेलली शिफ्ट कर सकते हो आप। तो ये वी vector को ना पैरेलली यहाँ पे शिफ्ट कर दो, ठीक है, तो ये vector यहाँ पे आ गया। तो इनके बीच का जो एंगल होगा ना, ये यही थीटा एंगल होता है, जिसको हम बोलते हैं ये angle between, angle between A vector and B vector, ठीक है। तो ये हम एंगल निकालते समय ऐसा चीज, जैसे मैंने ये बोला कि एक vector ये है और we vector ये है, तो इनके बीच का एंगल कितना है, ठीक है ना, ये ए vector है, ये वी vector है, तो कुछ नहीं, इसको ना शिफ्ट कर दो, ए vector को आगे बढ़ा दो, हाँ, इसको रस्सी बांधो, आगे खींच दो, तो ये जो एंगल हुआ ये भी ए vector ही होगा, तो ये जो एंगल हुआ ये थीटा, ये इनके बीच का एंगल हो। ऐसे ही मैं कोई बड़ा डायग्राम बना दो, ऐसे बना दो, ये ए पॉइंट है, ये ए है, ठीक है, ऐसा है, ये ऐसा है, ठीक है। तो मैं बोलूं ये ए vector है, ये बी vector है, ये सी vector है, सी vector. मैं बोलूं कि ए और सी में कितना एंगल है, तो कुछ नहीं करना है, देखो इसको क्या करते हैं, ये हमारा क्या था, ए vector था, ये हमारा क्या था, सी vector था, ठीक है, ये हमारा क्या था, ये हमारा बी vector था, ये ए, ये बी, ये सी vector. तो कुछ नहीं, इसको आगे बढ़ा दो और इसको भी आगे बढ़ा दो, ठीक है। तो ये हमारा सी vector इधर चला गया, ये हमारा ये, तो ये सी vector इधर आ गया, ठीक है, और ये vector इधर आ गया। अब देखो टेल टू टेल दोनों मिल गया ना, तो ये जो एंगल होगा ना, ये ए और सी के बीच का एंगल होगा, ठीक है, angle between A and C vector. ये बताइए, ये चीज सबको समझ में आया? तो हम पैरेलली किसी को, हम किसी भी vector को शिफ्ट कर सकते हैं इन द सेम प्लेन, ठीक है ना, एक सेम प्लेन में हम उसको, हम vector को शिफ्ट कर सकते हैं। प्लेन चेंज करोगे तो उसका vector का आ, तो डायरेक्शन ही चेंज हो जाएगा ना। तो हम एक सेम प्लेन में हम पैरेलली उसको शिफ्ट कर सकते हैं vector को। तो ये चीजें एंगल वगैरह फाइंड करना समझ में आ गया। अब हम पढ़ते हैं vector addition by the analytical method.
ठीक है ना। अगला हेडिंग जो को, यहीं से हम टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं आज का, analytical method of analytical method of vector addition, ठीक है ना, ठीक है। तो ये कैसे करते हैं, ठीक है, तो देखो कुछ नहीं होता, बहुत सिंपल होता है। मान लो ये ए Vector है, ए Vector है, तो ए Vector का डायरेक्शन ऐसे है तो इसका magnitude होगा, ठीक है ना। ये बी Vector है, सपोज ये बी Vector है, ठीक है, और ये हमारा इसका resultant vector होगा, ये हमारा आर Vector होगा, ठीक है। तो हम ए को शिफ्ट करो इधर ऐसे, और यहाँ से परपेंडिकुलर, तो ये एक प्रोजेक्शन लाइन हुई है हमारी, ठीक है ना, ये, ठीक है ना। ये मान लो ये हमारा थीटा एंगल होगा, ठीक है। तो ए और बीच का एंगल, ए और बी के बीच का एंगल जो है, ए और बी के बीच का एंगल जो है, ए और बी के बीच का एंगल जो है, बी के बीच का जो एंगल है वो क्या है, थीटा है, ठीक है, ये 90 डिग्री। तो ये बताओ ए बी सी और ये डी, एक ट्रायंगल है हमारा ए बी सी, बड़ा वाला ट्रायंगल देखो, और इसमें पाइथागोरस थ्योरम लगाओ, ठीक है ना, पाइथागोरस थ्योरम लगाओ। तो पाइथागोरस थ्योरम लगाओ आप लोग, और ये हमने आपको पहले बता रखा था ट्रिग्नोमेट्री में, ट्रिग्नोमेट्री में ये बता रखा है। अगर ये बी है तो ये वाला चीज होता है बी साइन थीटा, अगर ये थीटा है तो ये बी साइन थीटा होता है, और ये जो होता है बी कॉस थीटा होता है। ये बताया है ना आपको। अगर मान लो ये दो मीटर है, दो मीटर इनके बीच का एंगल थीटा है, तो ये दो साइन थीटा होगा, ये टू कॉस थीटा होगा, ये तो पता है ना आपको। जैसे मैंने प्रूफ कराया था सर्कल में भी, उधर भी जब ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा रहा था उसमें मैंने बताया था कि ये सर्कल है, ये ऐसा है ऐसा है, तो ये पॉइंट अगर ये यूनिटी, यूनिटी है, ठीक है ना, ये स्टैंडर्ड यूनिटी सर्कल है हमारी, तो ये पॉइंट जो होता है ये कॉस थीटा और ये साइन थीटा होता है। तो ये कैसे आता है ये मैंने आपको बताया था कि ये एंगल इसके बीच का थीटा एंगल है, तो ये जो है ये होता है, ये हमारा कॉस थीटा होता है एक्स एक्सिस में, और ये ऊपर वाला जो होता है ये साइन थीटा होता है। तो ये पॉइंट को हम लोकेट करते हैं। तो ये चीज इसमें भी आपको समझ में आई होगी कि ये जो डीबी जो है, डीबी है जो ये वाला, ये हमारा बी कॉस थीटा है और ये हमारा बी साइन थीटा है, ठीक है। देखो ये Vector है, ये Vector है, तो कुछ ना कुछ तो इसका magnitude वी Vector होगा, तो वी हम इसको क्या बोलते हैं, इसका magnitude है, और ये ए Vector का magnitude हमारा ए है, ठीक है। तो ये चीज इतना समझ में आया आपको। अब देखो आगे बढ़ते हैं, आपके पास एक ट्रायंगल है, आपके पास एक ट्रायंगल है ऐसा, ठीक है, ये है ए, ये है बी, ये है आर, ठीक है, ये एंगल थीटा है, तो ये कितना होगा, बी साइन थीटा होगा, ये कितना होगा, बी कॉस थीटा होगा, ठीक है। और ये हमारा ए है, ये हमारा ए यूनिट है, ये हमारा आर यूनिट है, ये हमारा मान लो बी यूनिट है, ठीक है ना। ए Vector को हम क्या लिखते थे, magnitude of A into A direction, ऐसे ही लिखते थे ना। ए Vector को हम लोग क्या लिखते थे, A cap into A vector. ये मैंने जब यूनिटी Vector पढ़ाया था तो ये बताया था। तो ये डायरेक्शन, तो ये magnitude है, ठीक है ना, ये magnitude है। तो ये जो लिखी है मैंने, ये magnitude वाइज लिखी है, ठीक है ना, magnitude लिखी है। अब ये मान लो ए है, ये बी है, ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये पॉइंट डी है, ठीक है। इसको दूसरे, ये ए है, ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ये हमारा डी पॉइंट है, ये हमारा सी पॉइंट है, ठीक है। अब ट्रायंगल ए बी सी देखो, ट्रायंगल ए बी सी देखो, इधर ध्यान देना, ट्रायंगल ए बी सी देखो, ध्यान से देखो, triangle A B C, triangle A B C देखो, तो आप लिखोगे ना R square equal to, R square equal to A B square plus कितना, बी सी स्क्वायर। ये चीज समझ में आई। अब बी सी को क्या लिख सकते हो, बी सी को लिख सकते हो A B square, B C को लिख सकते हो C D plus D B का होल स्क्वायर। ये बड़े वाले बी सी को हम ये यहाँ से ये करके और ये, आयुष समझ में आया? म्यूट करके बोल सकते हो आप लोग एक आदमी, आयुष
हाँ सर आया।
हाँ ठीक है, गुड। अब देखो इसको लिखेंगे ए बी स्क्वायर प्लस, अब इसको लिखो C D square plus B D square plus plus two C D into B D, ठीक है। ये चीज लिख सकते हैं इसको जब, अ, अ, होल स्क्वायर करेंगे तो, ठीक है, इतना समझ में आया। अब देखो, अब ए बी स्क्वायर, ये ए बी स्क्वायर जो है, ए बी स्क्वायर ये वाला है, ठीक है, ए बी स्क्वायर ये है, ए बी स्क्वायर ये है, ठीक है। अब छोटे वाले ट्रायंगल में देखो, अब पेन चेंज करता हूं मैं, ये देखो, ये ए बी स्क्वायर है, ये ए बी स्क्वायर ये वाला है, ये वाला डिस्टेंस, ठीक है ना, ये वाला डिस्टेंस, और ए बी और ये बी डी, ये बी डी स्क्वायर, ये बी डी स्क्वायर, ये वाला, ठीक है ना, तो ये वाला, ये वाला, और ये A B square plus B D square को हम ये लिख सकते हैं ए डी स्क्वायर, इस ट्रायंगल में देखा जाए तो इन दोनों को मिला के, ये और इसको मिला के हम इसको लिख सकते हैं ए डी स्क्वायर, और सी डी को सी डी लिख दो, सी डी स्क्वायर, ठीक है, plus two C D into B D. ये समझ में आया आयुष?
हाँ सर।
हाँ ठीक है, ये समझ में आ गया। अब देखो ए डी को क्या लिखेंगे, बी स्क्वायर लिखेंगे, ए डी हमारा बी स्क्वायर, सी डी क्या है, ए स्क्वायर है, ए स्क्वायर है, टू सी डी कितना है, सी डी कितना है हमारा, सी डी ए है, सी डी ए है, ठीक है, और बी डी कितना है, बी डी, बी और डी हमारा बी कॉस थीटा है, बी कॉस थीटा है। तो यहाँ से हमारा आर जो आया, आर स्क्वायर जो आया वो ये आया, ठीक है ना। तो <clears throat> आर स्क्वायर क्या आया हमारा, आर स्क्वायर आया, आर स्क्वायर बराबर A square plus B square plus two A B cos theta, ठीक है ना। तो यहाँ से आर की वैल्यू आएगी अंडर रूट में A square plus B square plus two A B cos theta, ठीक है। तो ये रिजल्टेंट का हमारा लेंथ हो जाएगा अगर ए vector का magnitude पता है, वी vector का magnitude पता है और उनके बीच का एंगल पता है, तो हम ए और बी का वो बता सकते हैं कि हमारा resultant vector का लेंथ कितना है, ठीक है ना। तो ये फॉर्मूला याद रखना और बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है इसको, ठीक है ना, याद रहेगा आप सबको। प्रूफ समझ में आया ना राज ठाकरे?
सर वो two A B cos theta कैसे आए एक बार बताना।
हम्म ठीक है, ये देखो, ये A square plus B D square को ए डी स्क्वायर लिखा है, ये समझ में आया। और ये सी डी यहाँ पे ये देखो, ये जब मैंने इसको ओपन किया था, ओपन किया था तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, सी डी का square plus B D square plus two C D into B D लिखेंगे। ये चीज समझ में आई?
हाँ।
आया, ठीक है। अब क्या किया हमने, ए बी और बी डी को, ए बी और बी डी को हमने ए डी स्क्वायर लिखा, ये तो समझ में आया होगा सबको।
ठीक है। अब सी डी को एज इट इज लिखा सी डी और two C D into B D, तो ए डी की जगह पे बी स्क्वायर, सी डी की जगह पे ए स्क्वायर, ठीक है। अब सी डी कितना है हमारा, ए है, सी डी हमारा ए है, ठीक है, सी डी ए है, ठीक है ना, और बी हमारा क्या है, बी डी है, बी कॉस थीटा हमारा बी डी है, बी डी की लेंथ कितनी है हमारी, यही है ना हमारी बी डी, तो इसकी लेंथ कितनी है, बी नहीं बी, बी
हाँ सर हाँ ए वो A into B into cos theta है ना?
हाँ ए इंटू बी इंटू का, ये ए बी लेंथ नहीं है, हाँ ये A, A into B into cos theta, ये देखो ये बी डी हमारा बी कॉस थीटा है, तो ये निकाल दिया, ठीक है, समझ में आया,
हाँ हो गया। हाँ।
ठीक है। तो ये हमारा फॉर्मूला बन जाता है, ठीक है, आया समझिए।
हाँ सर।
तो हाँ, तो इसी चीज को ना अब ये मैं बोल दूं कि जो resultant vector है उसका ए vector से कितना एंगल बन रहा है, ठीक है ना। देखो अगर मैं बोलूं ये तो हमारा resultant vector आ गया, चलो ठीक है, मैं बोलूं ये ए vector है, ए vector है, ये हमारा वी vector है, बी vector है, ठीक है। मैं पूछूं कि रिजल्टेंट जो vector आ रहा है, रिजल्टेंट जो vector आ रहा है उसका ए के साथ एंगल कितना बन रहा है, मान लो बीटा एंगल बन रहा है, यही रिजल्टेंट है ना। देखो इसका, इसका टेल और इसका टेल बीच है तो यही बीटा एंगल होगा ना। तो मान लो इसके बीच का एंगल बीटा एंगल बन रहा है, तो कैसे करोगे? आपने एक चीज देखी होगी, अगर ऐसा होता है, ऐसा होता है, थीटा ऐसा होता है, थीटा, तो टेन थीटा कितना होता है, अगर ये टू है, ये टू है, ठीक है, अगर ऐसा होता है, ऐसा होता है, ये टू है, ये थ्री है, तो टेन थीटा कितना होता है, टेन थीटा कितना होता है, टू अपॉन में थ्री होता है, होता है ना। तो यही हमें बीटा निकालना है, और ये पूरा बड़ा वाला ट्रायंगल ले लो आप, बड़ा वाला ट्रायंगल ले लो, ठीक है, बड़ा वाला ट्रायंगल ले लो, ठीक है ना। और उसी से हमें क्या निकालना है अब कि हमारा रिजल्टेंट का vector का कितना होता है, ठीक है ना। तो ये, ये अपॉन ये वाला लेंथ अपॉन में ये वाला लेंथ, और ये वाला लेंथ कितना था, बी साइन थीटा था, और ये कितना था, ए था, और ये हमारा बी कॉस थीटा था, ठीक है ना, यहाँ से ये, ठीक है। तो हमारा टेन थीटा यहाँ पे टेन बीटा जो होगा क्या होगा, टेन बीटा, ये हमारा height B sine theta upon में A plus B cos theta, ये चीज समझ में आए तो हमारा टेन बीटा का ये फॉर्मूला आ जाएगा, ठीक है। ये चीज समझ में आई आप लोगों को?
हम्म।
ठीक है, ये हमारा फॉर्मूला होता है, इसको लिख लो आप लोग। जैसे हमने ये tan थीटा, यहाँ पे जो tan थीटा लिखते थे वो क्या लिखते थे, टू, ये लंब बटा आधार, लंब बटा आधार लिखते थे, मतलब लंब ये बेस अपॉन, अरे हाइट अपॉन बेस लिखते थे। तो वही चीज यहाँ पे भी लिखा है हमने, और ये हमारा ए था, ये बी कॉस थीटा था, ठीक है। अब इसको, अ, लिखते हैं तो बीटा, बीटा इक्वल टू आएगा टेन इनवर्स, टेन इनवर्स, और ये वैल्यू लिख दो tan inverse B sine theta upon में A plus B cos theta. I think ये समझ में आ गया होगा आपको, ठीक है।
हाँ।
अब इसके कुछ, हाँ इसके मैं कुछ सिग्निफिकेंस बताता हूँ, ठीक है। ठीक है, अब ये बताओ, अगर मैं बोला हमारा आर vector कितना था, आर, आर का magnitude कितना था हमारा, A square plus B square plus two A B cos theta, यही था ना। अगर मैं बोलूं, अगर मैं बोलूं कि ए और बी, ए और बी, ए एंड बी, पहला नोट पॉइंट लिखना, A and B are parallel, parallel, A and B are parallel, तो ए और बी के बीच का एंगल कितना होगा, ए एंड बी के बीच का एंगल कितना होगा, जीरो डिग्री होगा। अब कॉस जीरो कितना होता है, वन होता है, ठीक है ना। तो इस फॉर्मूला में डाल दो, वन डाल दो, तो ये क्या हो जाएगा, A square plus B square plus two A B, ठीक है, टू ए बी, ठीक है, two A B under root में। अभी बताओ ये वाला जो अंदर लिखा है ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर है ना, ठीक है, तो ये ए प्लस बी आ जाएगा, ठीक है ना। तो इसका मतलब होता है जब हमारी दो पैरेलल लाइन होती है तो उनका हमें magnitude पूछना होता है, उसका रिजल्टेंट अगर, तो उन, उनके, ए, उनके, उनके magnitude को हम ऐड कर देते हैं, ठीक है ना। जैसे मैंने बोला कि ये थ्री आई कैप है और ये फोर जे कैप है, फोर आई कैप है, तो मैं पूछूँगा इसका रिजल्टेंट कितना होता है, बस इसको ऐड कर दो सेवन आई कैप, और इसका magnitude अगर पूछेगा तो थ्री और प्लस फोर, सेवन ऐसे लिख दो, थ्री प्लस फोर, ठीक है। ये चीज समझ में आया? तो ये अगर दो हमारे पैरेलल होते हैं, अगर हमारे दो vector अगर पैरेलल होते हैं तो थीटा जीरो होता है, तो हमारा आर resultant vector कितना होता है, ए और बी होता है। तो ये याद रहेगा आप लोग को आयुष?
हाँ सर।
हाँ ठीक है। और फिर दूसरी चीज, आर vector हमारा ये होता है A square plus B square, ठीक है, plus two A B cos theta, ठीक है। अगर मान लो ए और बी एंटी पैरेलल है, एंटी पैरेलल है, एंटी पैरेलल है, एंटी पैरेलल है तो क्या कहोगे आप? एंटी पैरेलल है तो क्या बोलोगे?
180 डिग्री।
हाँ, इन दोनों के बीच में क्या है? 180 डिग्री है। थीटा इक्वल टू क्या है? 180। अब थीटा की वैल्यू 180 डालोगे तो कॉस 180 डिग्री की वैल्यू होती है, निकालोगे तो माइनस वन होती है। मैंने ट्रिग्नोमेट्री में बता रखी है ये, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो जाएगा A square plus B square minus two A B. अब ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर है, अंडर रूट करोगे तो स्क्वायर हट जाएगा, तो ये आ जाएगा ए माइनस बी, ठीक है ना। तो इसको हम लिख सकते हैं magnitude of A minus magnitude of B. अगर दो एंटी पैरेलल दिए होते हैं ना तो उनका resultant vector का magnitude अगर पूछा जाए तो हम, अ, जनरली क्या करते हैं कि ए का magnitude निकालेंगे, ए का और बी का, और दोनों को घटा देंगे, है ना, घटा देंगे तो हमारा उसका क्या आ जाएगा, एंटी पैरेलल अगर होंगे तो हमारा उसका रिजल्टेंट का लेंथ आ जाएगा। ये बातें समझ में आ गई। तो ये दूसरा नोट पॉइंट था आपका, ठीक है, दूसरा नोट पॉइंट था, ठीक है। अब कुछ और चीजें मैं बताता हूँ। अब ये बताओ हमारा जो resultant vector है उसका magnitude इन्हीं ना, इन्हीं दोनों, दोनों में ए मैक्सिमम वैल्यू हमारी ए प्लस बी हो सकती है और मिनिमम हमारी वैल्यू ए माइनस बी हो सकती है। तो जो resultant vector होता है, resultant vector होता है जो, उसका जो magnitude होता है ना, उसका जो magnitude होता है ना, उसका जो magnitude होता है वो ए माइनस बी से, ए माइनस बी से छोटा नहीं हो सकता है और ए प्लस बी से बड़ा नहीं हो सकता है। तो हमारा इनके बीच में लाई करता है। तो ये तीसरा हमारा पॉइंट था, ये तीसरा पॉइंट है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये मिनिमम वैल्यू है, मिनिमम वैल्यू है, ये मैक्सिमम वैल्यू है। ये कैसे आई? ये ऐसे आई कि कॉस थीटा की, कॉस थीटा की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है? कॉस थीटा हमारा माइनस वन से वन होता है, ठीक है ना। और वही हमने क्राइटेरिया रखे तो ये मैक्सिमम मिनिमम निकाला है, ठीक है ना। तो माइनस वन पे हमारा मिनिमम आ रहा है और वन पे हमारा मैक्सिमम आ रहा है। जब कॉस थीटा वन रख रहे हैं तो हमारा resultant vector का magnitude किसके बीच में लाई करने वाला है? Magnitude of A vector plus magnitude of B vector. और ये इतना बात समझ में आया आयुष?
हम्म।
ठीक है, तो ये तीसरा पॉइंट था, लिख लेना आप लोग।
ठीक है। अगर दो vector हमारे, दो vector परपेंडिकुलर हैं, दो vector अगर परपेंडिकुलर हैं तो वो क्या होगा, कॉस थीटा कितना हो जाएगा, 90 हो जाता है। तो चौथा नोट पॉइंट लिखो, चौथा note point, R equal to क्या होता है, अंडर रूट में, अब तो याद हो गया होगा, बार बार लिख रहा हूं तो याद हो गया है। ये बताओ चमक रहा है कि नहीं आप लोग को जो पढ़ा रहा हूं? आयुष चमक, चमक रहा है ना?
हाँ सर, हो रहा है।
हम्म, ठीक है। अगर मैं बोलूं कि ए और बी vector दोनों परपेंडिकुलर है, मतलब थीटा इक्वल टू क्या है, 90 है।
हम्म।
अब कॉस थीटा 90 का वैल्यू क्या होता है, कॉस 90 की वैल्यू हमारी जीरो होती है, तो यहाँ पे जीरो डाल दो तो ये वैल्यू तो जीरो हो जाएगी, तो ये बचेगा under root A square plus B square, ठीक है। तो ये देखो, ये फॉर्मूला हमारा पाइथागोरस में भी आता था। देखो अगर एक vector ये है, एक vector ये है, ए और बी, ठीक है, तो इसका resultant vector क्या होता था, A square plus B square होता था ना। ये हम अगर आर vector, ये ए सी vector निकालते थे, ए सी निकालते थे तो यही लिखते थे ना, A square plus B square, इसका और इसका लेंथ लिखते थे कि नहीं लिखते थे पाइथागोरस में, बताओ ना, पाइथागोरस में लिखते थे कि
हाँ। हाँ।
हाँ? तो ये देखो पाइथागोरस जैसा आ गया ना यहाँ पे भी, vector से भी।
हम्म।
हाँ, तो ये चीजें पाइथागोरस में भी हमने पढ़ रखा था, तो ये चीजें हमारे vector की हो गई, ठीक है, समझ में आ गया। तो अगर मैं एक न्यूमेरिकल दूं आपको तो उसको करके बताना है आपको। लिखो न्यूमेरिकल एक, क्वेश्चन लिखो, two forces, two forces F one ten newton and F two हमारा फिफ्टीन न्यूटन है। इनके दोनों के बीच का एंगल, इनके दोनों के बीच का एंगल थीटा जो एंगल है वो हमारा 45 है, ठीक है। तो आपको बताना है resultant vector का magnitude. और दूसरा, दूसरा क्वेश्चन है कि angle between, angle between F one and R vector, इनके बीच में एंगल बताना है, ठीक है ना। तो वो चीजें मैंने आपको बता रखी है और जल्दी से सॉल्व करके बता दो मेरे को।
हाँ, नहीं समझ में आता ना तो पहले नंबर डायग्राम बना लो ऐसे, तुरंत डायग्राम बना लिया करो ऐसे, ठीक है ना। ये क्वेश्चन सबने लिख लिया ना, तो तुरंत अगर क्वेश्चन दिया जाता है ना तो डायग्राम बनाना सीख जाओ पहले, तुरंत डायग्राम बनाना सीखो। क्या करोगे, एक हम तुरंत एफ वन vector ले लेना यहाँ पे, ये एफ टू vector ले लेना, ठीक है ना। इनके बीच का एंगल कितना है हमारा 45 है, ठीक है। इसका magnitude हमारा दे रखा है 15, इसका magnitude दे रखा है 10, और हमें निकालना है क्या, ये वाला vector निकालना है, तो बस निकाल दो आप। तो आर, आर का क्या होता है, आर बराबर अंडर रूट में A square plus B square plus two A B cos theta, बस ये वैल्यू रखते जाओ। ए का magnitude दे रखा है, ए का magnitude हमारा 10 का है, 10 का स्क्वायर प्लस 15 का स्क्वायर, ठीक है, plus two ten into fifteen into cos theta की वैल्यू वन अपॉन रूट टू होती है, तो उसको सॉल्व कर लो आप लोग, ठीक है ना, उसको सॉल्व कर लो वन अपॉन रूट टू, ठीक है। तो यहाँ से सॉल्व करोगे तो आपकी वैल्यू आ जाएगी, आर की वैल्यू, आर की वैल्यू यहाँ पे आ जाएगी आपकी 23.76, ठीक है, इतना हमारा न्यूटन आ जाएगा, ठीक है ना, रिजल्टेंट। अब इनका एंगल निकालना है, तो एंगल बहुत सिंपल था, एंगल क्या था, बहुत सिंपल था, कैसे था सिंपल, मैं बताता हूँ। हाँ, फॉर्मूला नहीं याद है ना तो ऐसे ही याद करो, ये थीटा था ना, ये थीटा था, तो हमेशा डायग्राम, ये आर था, ये हमारा ए था, ये हमारा बी था, तो ए कितना है 15 है, ये हमारा कितना है, ये हमारा 10 है, ये हमारा 15 है, ठीक है। तो ये कितना होगा, 15 साइन थीटा होगा, ये कितना 15 कॉस थीटा होगा, ठीक है, और टेन थीटा, ये हमें बीटा बताना है, तो टेन बीटा लिख दो यहाँ पे, टेन बीटा इक्वल टू लिख दो 15 कॉस थीटा, 15 साइन थीटा, सॉरी 15 साइन थीटा अपॉन में टेन प्लस 15 कॉस थीटा, ठीक है ना। अब ये वैल्यू बस रख देनी है, कॉस थीटा पता है, इस थीटा की वैल्यू हमारी दे रखी है, थीटा इक्वल टू 45, वो रखो तो टेन बीटा निकल के आ जाएगा, और टेन बीटा जो आता है आपका वहां से ये आएगा point five one four seven. और ये जो वैल्यू होती है ना, कैलकुलेटर से देखोगे तो आपको इतना लिखना नहीं है, पॉइंट में नहीं लिखना है, आपको बस ये फॉर्मूला लिखना है, उसमें वैल्यू डाल के और अंडर रूट में ही छोड़ देना है, ठीक है ना। हाँ, किसको समझ में आया ये चीज, क्वेश्चन जो दिया उससे ये किसको समझ में आया? आयुष, हम्म, आया।
हाँ सर, पर रूट में रह गया है सर।
हाँ रूट में रह गया, कोई नहीं, वैल्यू आप उतने रूट में छोड़ दो, ठीक है ना। ओके
हाँ।
ठीक, चलो। हाँ एक और चीज बताता हूं मैं। अब मैं पूछता हूं आपको कंडीशन फॉर जीरो रिजल्ट, कभी resultant vector जीरो होते हैं क्या? होते हैं। तो एक नया टॉपिक लिखो, कंडीशन फॉर जीरो resultant vector. कभी resultant vector जीरो होते हैं क्या? हाँ होते हैं। कैसे होते हैं मैं बताता हूँ। अगर मान लो ये हमारा 10 न्यूटन का फोर्स इधर की तरफ आई की तरफ लग रहा है और फिर हमारा 10 न्यूटन का फोर्स माइनस आई की तरफ लग रहा है, तो इनका रिजल्टेंट कट के कितना होगा? जीरो होगा कि नहीं होगा, ये बताओ। तो पहला कंडीशन तो ये होगा जब हमारा vector निगेटिव vector होता है। निगेटिव vector का हमारा रिजल्टेंट कितना होता है? जीरो होता है। ये मैंने पढ़ा रखा है, निगेटिव vector पढ़ा रखा है ना।
हाँ।
हम्म, तो इसकी वैल्यू कितनी होती है? जीरो होती है। ठीक है, ये चीज समझ में आ गया। दूसरा, दूसरा कंडीशन होता है इसका। दूसरा क्या कंडीशन होता है? दूसरा कंडीशन होता है, दूसरा क्या कंडीशन होता है? दूसरा कंडीशन होता है कि दूसरा ये होता है कि कोई भी एक क्लोज फिगर बना दो, एकदम क्लोज, जैसे ट्रायंगल बना दो। ये हमारा ए है, ये हमारा बी है और ये हमारा सी है, ठीक है, सी है। तो vector A plus vector B plus vector C equal to zero होगा। ठीक है, कैसे मैं बताता हूं, मैं कैसे बताता हूं इसको। देखो ए इधर देखते जाना, ज्योमेट्री ध्यान से देखना, ठीक है ना, क्योंकि सब खेल ज्योमेट्री का ही है यहाँ पे, ठीक है, पूरा खेल जो है पूरी ज्योमेट्री का ही है यहाँ पे, ठीक है। ये देखो हमारा, ये हमारा ए vector था, ये हमारा ए vector है, ठीक है, ये हमारा वी vector है, ठीक है। तो इन दोनों का resultant vector क्या होगा? ये vector होगा ना, ये आर vector होगा, ठीक है, ए Vector और आर Vector. लेकिन सी Vector क्या दिया है, इसके अपोजिट दिया है। यहाँ पे जो सी Vector दिया है वो अपोजिट दिया है, ठीक है ना। तो आर Vector निकालोगे जो आर Vector, तो वो ए प्लस बी आएगा। आर Vector हमारा जो होगा वो हमारा ए प्लस सी होगा, लेकिन हमारा जो सी दिया है वो हमारा माइनस are दिया है, ठीक है ना। तो माइनस are है, तो यहाँ से सी को माइनस are रखोगे तो A plus B equal to minus C रख दो, ठीक है। तो ये हो जाएगा A plus B plus C equal to zero. तो कोई भी क्लोज फिगर हो उसका हमारा resultant जो Vector होता है उसका हमारा वैल्यू जो होता है वो जीरो होता है। ये चीज समझ में आई?
हाँ।
हाँ ठीक है। अब जैसे मैं एक एग्जांपल आपको दूं कि बताओ इसका क्या होगा। जैसे मैंने बनाया A B C D E, ठीक है ना, यहाँ पे ले आके जोड़ दिया, ठीक है ना। ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, ये ई है, ठीक है ना। तो इसको लिख दोगे क्योंकि सब देखो इन सब का यहाँ पे एक A plus B plus C plus D plus E equal to zero. ये चीज समझ में आ गई आपको आराम से। तो किसी भी क्लोज फिगर होता है और एक साइक्लिक वे में जा रहा है, देखो साइक्लिक वे में जा रहा है, ऐसे चला, यहाँ पे चला, यहाँ पे आके खत्म हो गया, ठीक है। इसमें कोई भी ऐसा नहीं था कि हमने टेल को हेड से मिलाया लास्ट में, ठीक है ना, ऐसा कुछ नहीं किया है, ठीक है ना। Resultant vector का अलग कंसेप्ट था, ये वाला कंसेप्ट अलग है, ठीक है, आया समझ में। अब एक और थ्योरम लिखो, लेम, Lami's Theorem. Lami's Theorem होता है, बहुत अच्छा थ्योरम है, ठीक है ना। Lami's Theorem ये हमेशा ना काम आता है जब हम magnitude वगैरह निकालते हैं, ठीक है ना। बहुत अच्छा है कंसेप्ट, ठीक है। जैसे ये हमें दिया है, सपोज हमने दिया ये, लिखो यहाँ पे Lami's Theorem. अब Lami's Theorem स्टेट क्या करता है, तो इट इज स्टेट दैट, इसको मैं लिखता हूँ पहले Lami's Theorem को लिखता हूँ। Lami's Theorem क्या कहता है, it state that It state that if the resultant, resultant of three vector, three vector is zero, अगर जीरो है, ठीक है ना, अगर जीरो है तो मान लो ये vector है, यही vector था ना, ये जीरो, ये और ये, ठीक है, ये ए है, ये बी है, ये सी है, ठीक है। तो ये बोला है कि <clears throat> it state that if the resultant of three vector is zero, the magnitude of a vector is directly proportional to the sine angle between the other two vectors, ठीक है ना। तो देखो इसका कहने का मतलब होता है, इसका ये जीरो है तो ये कह रहा है कि ये है, तो इनके बीच का एंगल क्या है, ए और बी के बीच का एंगल मान लो ये, ये इन, इन सबको मैं बनाता हूँ, एक एंगल का बनाता हूँ, मान लो ये पॉइंट है यहाँ पे, ठीक है, तो ये ऐसे जाएगा, ए यहाँ पे गया, ये ए, बी इधर है, ठीक है ना, ये ए है, ये बी है, और सी किधर है, सी इधर की तरफ है, तो सी इधर है, ठीक है। तो ए और बी के बीच का एंगल मान लो हमारा, ए और बी के बीच का एंगल गामा एंगल है, ठीक है ना, बी और ए के बीच का एंगल अल्फा है, और ए और सी के बीच का एंगल हमारा बीटा है, ठीक है ना। ऐसे ही बनेगा ना, इसको इधर की तरफ शिफ्ट कर दो, इसको एज इज छोड़ दो, और इसको ना ये सी वाला जो vector है इसको पैरेलली यहाँ पे शिफ्ट कर दो, एक पॉइंट पे ला सकते हो ना आप। ये बताओ ये किसको समझ में आया, एक पॉइंट पे मैंने ये तीनों को लाया और इनके बीच का एंगल लिखा। आयुष
हम्म, हाँ सर आगे।
आए, आया समझ में? तो ये यही कह रहा है कि जो हमारा ये है ना, जैसे मैंने ये बोला है कि अ, इसने आगे बोला है कि magnitude ऑफ, अ, ये जो, अ, Lami's Theorem होता है, it state that if the resultant of three vector is zero then the magnitude of a vector is directly proportional to the sine of angle between the other two angle, ठीक है ना। तो ये बोलता है कि आपका अगर ए vector है, ए vector है तो ए अपॉन में, ए अपॉन में इसको ए को छोड़ के बी और सी के बीच का एंगल कितना है, अल्फा है ना, बी और सी के बीच का एंगल कितना है, तो sine alpha equal to B upon में sine beta equal to C upon में इक्वल टू, इधर लिखता हूं मैं, equal to equal to इधर लिखता हूँ इक्वल टू सी अपॉन में साइन गामा, ठीक है। ये चीज ये बोल रहा है, इसका स्टेटमेंट यही है कि हमारा it is state that the resultant of three vector is zero, ठीक है, जीरो, देन ये, ये बोल रहा है कि then, then magnitude, magnitude of a vector, a vector is directly, directly proportional to, proportional to angle between other two vector, other two vector। और यही चीज मैंने लिखा ना, अगर साइन एंगल, ठीक है ना, sine angle, sine angle between two angle, ठीक है ना, sine of angle between two, ठीक है ना। तो देखो जो हमारा ए है, इसका कहने का मतलब यही था ना कि हमारा एक ट्रायंगल बन रहा है, ऐसा ये ट्रायंगल बन रहा है हमारा, ये ट्रायंगल ए है, ये बी है, ये हमारा सी है, ठीक है ना। और इसका हम एंगल में बनाएंगे तो ऐसा बनेगा, ये, ये सी है, ये ए है और ये बी है। तो ये मान लो हमारा, ये हमारा क्या है, गामा है, ये हमारा अल्फा है, ये हमारा बीटा है, ठीक है। तो ये यही बोल रहा है कि ए जो है, ए जो है magnitude ऑफ ए है directly proportional to sine alpha है, ठीक है ना, क्योंकि ए vector को छोड़ के इनके बीच क्या है, बी और सी के बीच का एंगल क्या है हमारा, अल्फा है, तो अल्फा लिखा है, ठीक है ना। और बी जो है, बी का magnitude है जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू है साइन बीटा, ठीक है ना। अब बी को छोड़ के सी और ए के बीच का एंगल बीटा है, ये है सी vector जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू हमारा साइन गामा है, ठीक है ना। अब इसी को, इसी को क्या करना है, हम डिवाइड में कर दो। अब इसको इक्वल लिखेंगे तो इसको लिख सकते हैं ना ए इक्वल टू के, मान लो पॉसिबिलिटी कांस्टेंट लगाया के साइन थीटा, के साइन थीटा, और इसको लिख सकते हैं बी का magnitude को बी, अरे के साइन बीटा, ये अल्फा है, ठीक है, थीटा नहीं अल्फा है, ठीक है। और सी का magnitude हम लिख सकते हैं के साइन गामा, ठीक है ना। तो ए डिवाइडेड बाय बी करोगे तो, अ, sine alpha upon sine beta आएगा, ठीक है ना।
क्या करोगे, ए और बी को डिवाइड करोगे तो ये हो जाएगा ए का magnitude अपॉन में बी का magnitude equal to sine alpha upon में साइन बीटा, ठीक है। तो इसको ना, इसको ना इधर उधर कर दो, ठीक है ना, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, तो ये हो जाएगा ए अपॉन में sine alpha equal to B upon में साइन बीटा। और ऐसे ही सिमिलरली हमारा ये आ जाता है इक्वल टू सी अपॉन में साइन गामा, ठीक है। तो ये होता है लेमनिस, Lami's Theorem, ठीक है ना। समझ में आया सबको Lami's Theorem, ठीक है ना। तो ऐसे अगर आपको कोई क्वेश्चन दे दूं, मैं एक क्वेश्चन दे दिया कि, अ, ए प्लस बी, मैं बोला कि गिवन क्वेश्चन में दे रहा हूं, क्वेश्चन में दे रहा हूं, क्वेश्चन दे रहा हूं, if A vector plus B vector plus C vector equal to zero है, ठीक है ना, magnitude of A, magnitude of A is equal to magnitude of B, ये गिवन है, ठीक है ना। और magnitude ऑफ सी जो है, magnitude ऑफ जो सी है वो under root two times magnitude of A है, ठीक है। ये हमारा गिवन दिया है, ऐसा हमारा गिवन है, ठीक है। और ये भी दिया है, ये भी दिया है कि alpha, alpha equal to beta दिया है, ठीक है ना, अल्फा इक्वल टू बीटा दिया है, ठीक है, और अल्फा इक्वल टू बीटा दिया है, ओके, समझ में आया आपको, अल्फा इक्वल टू बीटा दिया है, अल्फा इक्वल टू बीटा दिया है, तो आपको बताना है, आपको बताना है कि जो, ओ, अल्फा इक्वल टू बीटा है तो find the value of angle alpha, beta और गामा। ये क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको आपको सॉल्व करना है। तो कैसे सॉल्व करें, Lami's Theorem पता है आपको, magnitude of A equal to magnitude of B और अल्फा बीटा गामा सब पता है, ठीक है ना। तो ऐसे लिख दो, magnitude ऑफ ए अपॉन में sine alpha equal to magnitude of B upon में sine beta equal to magnitude of C upon में साइन गामा, ये पता है। और आपको पता है magnitude ऑफ ए, ए है, ठीक है, लिख दिया, साइन अल्फा लिख दिया, इसको साइन अल्फा लिख दिया। अभी बताओ अल्फा इक्वल टू बीटा है तो इसको लिखोगे, और ए का magnitude और बी का magnitude सेम था तो बी की जगह पे ए लिख सकते हो ना, ये, और ये होगा साइन अल्फा। क्यों? क्योंकि हमारा अल्फा इक्वल टू बीटा भी दिया है, ठीक है। तो ये बताओ alpha plus beta plus gamma कितना होता है? 180 होता है ट्रायंगल में, ठीक है। Alpha plus beta plus gamma equal to कितना होगा, ठीक है ना। एक ट्रायंगल दिया है, ट्रायंगल दिया तो alpha plus beta plus gamma 180 होगा। तो यहाँ से हम, यहाँ से जो हम गामा निकालेंगे, गामा निकालेंगे जो, तो अल्फा इक्वल टू बीटा दिया है तो अल्फा प्लस बीटा ये टू अल्फा हो जाएगा, तो 180 माइनस टू अल्फा हो जाएगा, ठीक है। ये चीज समझ में आया? तो इक्वल टू हम लिख सकते हैं इसको सी अपॉन में साइन गामा की वैल्यू 180 माइनस टू अल्फा लिख सकते हैं, ठीक है, टू अल्फा लिख सकते हैं, ठीक। अब इसको हम सॉल्व कर लो, इस इक्वेशन को आप सॉल्व कर लो, और यहाँ से आपको ये होमवर्क में जाता है, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन मैंने मेथड बता दिया है और इसमें Lami's Theorem ही लगाना है आपको, ठीक है। अब ये सी को दिया है, सी को क्या दिया है, सी को क्या दिया है, ऊपर जाओ, यहाँ पे जाओ, सी को दिया है तो magnitude ऑफ ए इधर लिख दो साइन अल्फा, साइन अल्फा, और सी वाला, सी को दिया है root two times of A, यही दिया था ना, गिवन दिया है, ठीक है ना, ये दिया है गिवन। और ये साइन 180 माइनस टू अल्फा क्या होता है, ये होता है साइन अल्फा, तो ये साइन टू अल्फा हो जाएगा, साइन टू अल्फा हो जाएगा, ठीक है। ये चीज समझ में आई। उसके बाद हम साइन टू अल्फा का फॉर्मूला लिखेंगे, ठीक है ना। तो इसको लिखेंगे रूट टू ए अपॉन में two sine alpha cos alpha, ठीक है। अब यहाँ से इस इक्वेशन से ये साइन अल्फा, ये साइन अल्फा खत्म, खत्म हो गया, ए से ए कट जाएगा, ठीक है ना। ये रूट टू से टू कटेगा तो ये अपॉन रूट टू आ जाएगा। तो यहाँ पे कॉस अल्फा जो आया, कॉस अल्फा जो आएगा, इस दो इक्वेशन को, ये वाला और इसको इक्वेट करेंगे तो हमारा कॉस जो अल्फा आएगा वो वन अपॉन रूट टू आएगा, ठीक है ना। और अल्फा और cos alpha one upon root कब होता है, जब alpha equal to forty five होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे 45 अगर निकल के आ गया तो यहाँ पे हमारा सब कुछ निकल के आ जाएगा, ठीक है। ये चीज समझ में आई आपको, आया कि नहीं समझ में, ये बताओ पहले।
नहीं सर, वो root two A upon sine two alpha वाला नहीं समझ में।
अच्छा, ये वाला साइन टू अल्फा नहीं समझ में आया। मैंने कल एक फॉर्मूला बताया था कि आ, आ, साइन अल्फा प्लस बीटा कितना होता है, साइन अल्फा माइनस बीटा कैसा होता है, ठीक है ना। तो उस फॉर्मूले से निकालोगे ये ये वाली चीज, तो वो साइन टू अल्फा आएगा, ठीक है।
ठीक है सर।
हम्म, निकाल के देखना साइन टू अल्फा आएगा। अब ये साइन टू अल्फा जो होगा, अब two sine alpha cos alpha होता है। अब यहाँ से आगे समझ में आ गया ना?
हाँ।
हाँ ठीक है। तो यहाँ पे बना तो अल्फा अगर निकल के आ गया हमारा, तो सब कुछ अब निकल के आ जाएगा। और जो हमने जो पिछला डायग्राम जो बनाया था ना, जो पिछला डायग्राम बनाया था ना, ये जो डायग्राम बनाया था ना, ये जो डायग्राम बनाया था पिछला जो हमने, ठीक है ना, तो ये क्या आया था, ये वाला एंगल हमारा अल्फा आया था, ये हमारा गामा आया था, ठीक है ना। तो हम ऐसे लिखते हैं, देखो गामा को ए बी सी, यहाँ पे हमने लिख दिया ये, ये हमने लिखा अल्फा, ये लिखा बीटा और ये लिखा गामा, ठीक है ना। ऐसा अगर लिखते हैं तो ये ए है, ऐसे लिखो, इस ट्रायंगल को ऐसे बना लो इजी के लिए आपको। ये ए है, ये बी है, ये सी है, ठीक है ना। ये अल्फा है, ये बीटा है, ये गामा है। थोड़ा बड़ा लिखता हूँ यार, एक सेकेंड। Lami's Theorem को आराम से याद करने के लिए, इजीली याद, याद रखने के लिए ऐसे लिख दो। ये एक ट्रायंगल बना लेना, ठीक है ना। मान लो ये ए बी सी ट्रायंगल है, ए बी सी ट्रायंगल है, ये हमारा अल्फा एंगल है, ये हमारा बीटा एंगल है, ये हमारा गामा एंगल है, ठीक है ना। ये हमारा, ये हमारा ए है, ये हमारा बी है, ये हमारा सी है। तो कुछ नहीं, लिखो ए अपॉन में इसके सामने का एंगल, ए के सामने का एंगल अल्फा है तो sine alpha, B, B side लिखो और इसके सामने का एंगल क्या है, साइन बीटा, और ये सी अपॉन में साइन गामा। सामने सामने का देख लो, ए के सामने क्या है, ए के सामने क्या है, कौन सा एंगल है, समझ में आ रहा है ये आयुष? ए के सामने क्या है, अल्फा है, तो साइन अल्फा लेंगे। बी के सामने क्या है, बीटा है, ये लिखेंगे। गामा के सामने सी है तो ये लिखेंगे, ठीक है। तो ये हमारा Lami's Theorem है, ठीक है। तो ऐसे ये चीज निकालेंगे, ठीक है। और हमारा ये खत्म हो गया यहाँ से। अब हम ना, अब हम पढ़ने वाले हैं क्या, प्रोडक्ट ऑफ ए vector, ठीक है ना। तो प्रोडक्ट ऑफ ए vector दो होते हैं, scalar vector, scalar, scalar product और डॉट, vector प्रोडक्ट, ठीक है ना, जिसको हम बोलते हैं डॉट प्रोडक्ट और क्रॉस प्रोडक्ट, ठीक है ना। तो ये हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ने वाले हैं, ठीक है ना।
तब तक के लिए आपको और मेरे को सुनने के लिए thank you, ठीक है। और मैं लेक्चर ये कल से स्टार्ट करता हूँ आपको नए टॉपिक के साथ, ठीक है ना, नई एनर्जी और नई टॉपिक के साथ। Okay, thank you very much, ठीक है, लिसनिंग टू मी।